देखिए यही है नाग मनी गुस्य से आग बबुला हो रहा है और यह मूँ से अपना बलड को उगल रहा है देखिए किस परकार से नाग मनी नमस्कार जहिंद्फ फ्रेंड्स आप देख रहा है सुझाई सिनेक सेवर यूट्यूब चैनल दोस्तों अगर हमारे चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही में बेल बटन प्रेस कर ले तो दोस्तों आज देखिए एक गुस्यल नाग देवता किस परकार से पानी पीता है बहुत ही ज़्यादा गर्मी कर रहा है आपने आपको कि ऐसा द्रिश्य बहुत कम ही देखने को मिलता है कि दोस्तों देखिए तो दोस्तों आपने देखा किस परकार से साब जो है क्या पी रहा है पानी तो दोस्तों कल लेट नाइट ये सांप रेस्की हुआ था जो जहां पर हम लोग रेस्क्यू करने गया थें वहां पर एक दारू पिये हुए इंसान ने हमारे साथ जगड़ा कर दिया एक छोटा सा किलीप आपको जरूर हम दिखाएंगे जहांड़ पुक से आज तक किसी का जान नहीं बच पाया ये भी आप जान करें किया सही बात है ना संदिव जब भी काटें हॉस्पिटल ही जाएं कभी भी जहांड़ पुक का चक्र में बिल्कुल ना पड़ा है इनका प्रॉब्लम क्या है देखिए बोल रहा है यह इच्छाधारी नागराज है और इससे आप लोग मनी प्राप्त किजिएगा मनी को निकालियेगा तो कितनी सच्चा है इस बात में हमें तो मालूम नहीं है लेकिन आपके बीच यह सुझै सिनिक सेवर आज एक ऐसा ही अनोखा वीडियो लाया हूँआ है संपकर आप भी हैरान रह जाएगा आपका आँख खुला का खुला रह जाएगा आज तक आपने ऐसा द्रिश्य कभी नहीं देखा होगा तो दोस्तो इसे हम लोग इंडियन स्प्यक्टिकल कोवरा, हिंदी में नाग, बंगला में गोखुरो, गेहुवन, खरिस के नाम से जाना जाता है और कहीं कहीं पल्टू के नाम से भी जाना जाता है यह जो साफ है बेहती गुसेल और निरो टॉक्सिन वाला सबसे जरीला साफ तो क्या होता है घरवाले को पता चल जाता है हमें पता चल जाता है आपका भोज सामने ही होने वाला है तेरा दिन या फिर चौदा दिन में तो यह काम मत किजे क्योंकि आपके साथ खत्रा कभी भी हो सकता है और हमारी तरह साफ को छुने का पकड़ने का नकल ना करे क्योंक करते हैं तो आप उसके उपर नहीं कि पहुंचा एयर किसी को हनी पहुचाता ये भी आप लोग जानके रखिये कियों कि आप लोग अगर बतमीजी करते हैं तभी ये आपको हमें बाइट करता है देखिए किस परकार से ये साप जो है हम पर हमला कर रहा है दोस्तों इसका दांत नहीं निकला हुआ इसमें पॉईजन भरा हुआ है हम लोग क्या करते हैं सापों को बचाने के लिए काम करते हैं तो आप लोग भी सापों को बचाने के लिए काम बहुत ज्यादा अच्छा करत तो इसके लिए दिल से सलूट करता हूँ मैं इसी को दूधिया नाग भी कहीं कहते हैं थोड़ा सा सामने आकर आप लोगों को दिखाईए क्या है इस प्यक्टिकल कोब्रा और क्या है नाग तो दोस्तो जादा लेट नहीं करते हुए आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा जानकारी हम देकर इसे छोड़ने वाले हैं और इस ये किस परकार से नाग मनी प्राप्त किया जाता है ये भी आपको हम बताएंगे क्योंकि आज तक जितना भी वीडियो आपने देखा होगा उससे कई खतरनाक है ये सांप क्योंकि अगर आ हमको डस ले तो हम एहीं पर मर जा क्योंकि इसके फन में एक वी टाइप का अकार बना हुआ है वो जो वी है वो लोगों को इतला कर देती है ये सांप खतरनाक है क्योंकि इसके अंदर निरो टॉक्सिन पॉइजन पाए जाता है अगर किसी को काट लेता है तो उसके आँक के सामने ठीक धुनला पंच्छाना और आहिस्ता आहिस्ता आप कोमा की अर्च ले जाते हैं इसकी लुक देखकर हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि इसका पूछ देखिए कटा हुआ है ये छोटा सांप है फूल एडल है लेकिन चुहां मंगुस से इसका लडाई होता है नेवला से लडाई होता है तो चुहां जो है नेवला जो है इसके पूछ में बार बार वार करता है उसी में इसका पूछ कट कर अलग हो जाता है लोग कहते हैं ये किसी को जरूर काटा होगा इसलिए उसका प वारे में आप जान नहीं पाईएगा इसका किताब आता है इसके वारे में इसका जो दुनिया है बहुत ज्यादा बड़ा है और उसके इसके दुनिया से हम लोग बहुत ज्यादा छोटा है स्मॉल साइज का है इसलिए यह जो साफ है आज तक किसी के बस में नहीं आया ना हमा पिया हुआ था उनका बात को गौर करते हुए इसके अंदर से देखते हैं नागमनी निकलता है या नहीं कितनी सच्चा है ये नागमनी में चली दोस्तों पहले निकालते हैं नागमनी को हमें लग रहा है इसके अंदर सचमुच का नागमनी है ये अपने नागमनी को देना न देखिए गुस्टे से जहर उगलते हैं लोग लेकिन ये ब्लड उगल रहा है ये क्या फंडा है आप लोग कमेंट करके जरूर बताईए दोस्तों ज्यादा जोर से दाबे नहीं है क्योंकि इसे भी जैसे तकलीफ ना हो जाए हमारी बजर से आज तक तो तकलीफ नहीं हुई है लेकिन अभी आप लोग कमेंट करके बताईएगा ये तकलीफ दे रहे या फिर नहीं लेकिन हमें जेतना दूर लगता है हम तकलीफ नहीं दे रहे हैं तो दोस्तों चलिए पहले ये चुरी से पांच का चुरी है इससे अगर पचास लाग क या फिर एक कलोर का नागमनी निकल जाए तो हमारा ही फाइदा है चलिए दोस्तों पहले निकाल कर दिखाते हैं आपकी बीच छोटा छोटा टिक्स है इसके उपर वो टिक्स को भी हम हटाने का कोसिस करते हैं देखिए साप का खून पिने वाला बेहत खतरनाक टिक्स साप इसी से मर जाते हैं देखिए फन को किस परकार से फैला रहा है देखिए चलिए पहले निकालते हैं तो सचमुच्व सरावी का बात सच में हो गया आज हमें नागमनी प्राप्त हो गया देखिए एही है नागमनी इसी को नागमनी कहते हैं हम लोग चलिए पहले निकालते हैं नागमनी को लेते हैं चलिए थोड़ा सा दूर हो जाए केमरामेन क्योंकि यह हमला कर देगा अब क्योंकि नागमनी इससे छिन लिया गया है सामने बेहती कीमती और बेहती नायाब जिसे हम लोग नागमनी कहते हैं लेकिन इसमें चमक आखिरकार क्यों नहीं है नागमनी पूरे दुनिया में रौसनी फैलाती है रौसनी तो पहले से है लेकिन इसमें रौसनी नहीं है क्योंकि यह पेट सपा हर रोग दफा क्या है चोटा सा हेक पुदिन हरा सामने एही है साप का असली नागमनी तो दोस्तो नागमनी बोलकर आज तक इस पृत्वी में इस दुनिया में कुछ नहीं पाया गया है लोग भ्रमित करते हैं आपको और हमें नागमनी दिखा कर क्योंकि सपेरा जो होता है वो अपने पेट को चलाने के लिए दोर टो डोर जाते हैं और नागमनी पहले से एक छोटा सा स्टोन को उसके मस्तिक्स में सठा कर रखते हैं और गाउंट में जाकर दोर टो डोर चावल मांगते हैं और वहाँ पर मनी निकाल कर दिखाते हैं लोग क्या करते हैं, असली मान बैठते हैं और पाँच हजार या फिर दस हजार किसी को वो बाबा लोग चुना लगा कर पचास हजार भी लूट लेते हैं, इसके रखने पर कुछ नहीं होता है क्योंकि नागमनी बोलकर आज तक इस पृत्वी में इस दुनिया में कुछ नही मरे गए, ये भी सुन कर रखिये, क्योंकि आप बुलफक बन जाते हैं और नागमनी प्राप्त लेने के चकर में आए दिन पांच हजार, दस हजार का नुकसान कर बैठते हैं, ज्यादा तर ये गाउग घर में होता है, आप लोग उसे हाँ जोड़ कर बिंती हैं, अगर ऐस बाबा आप लोगों के पास आया है, तो आप लोग क्या कीजिए, फोरेस्ट ओफिस या फिर ठाने में इनफर्म करके उसे पकड़ा दे, क्योंकि यो सांप के साथ खिलवाड कर रहा है, और ये छूरी का इससे वीडियो में प्रयोग नहीं किया गया है, क्योंकि सांप को को परकार का दिक्कत हम नहीं पहुचाना चाहते हैं, सांप की और, सांप, देखिए, तो दोस्तो अगर हमारे चैनल में आप नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब और साथी में बेल बटन फ्रेस कर ले, क्योंकि बेल बटन फ्रेस करने से सांप एनिमल रेप्टाइल से जुड़ रहेगा, दोस्तो फिर किसी नेक्स्ट वीडियो को लेकर मिलते हैं, चलिए आपसे नागमानी नहीं छीना गया है, और आपको दिक्कत भी नहीं पहुचाया गया है, पहले इसे इधर रिलिस करते हैं, क्योंकि रिलिस करने का मजाई कुछ अलग है, अलग लेवल का लगता ह छोड़ने का मजा कुछ अलग छोड़ने का मजा कुछ अलग तो चलिए दोस्तो पहले इसे रिलिस करते हैं, एक बार सामने से ले लिए, पहले इसे रिलिस किया जाये फॉरेश्ट में, किस परकास से सांप रिलिस होता है, एक बार देख लीजिए, क्योंकि ऐसा मौका बार बार देखने को नहीं मिलता है, चलिए सांप अप जंगल की और पधार रहा है, आहिस्ता आहिस्ता, फिर किसी नेक्ट वीडियो को ले कर मिलते हैं, वीडियो को जादा से जादा एक कर दोस्तों आप लोगो के लिए सलाम।